आसले देखो प्लीज मुझे बताओ उसने क्या कहा यकीन करो कुछ नहीं कहा मैं रेस्टरूम से बाहा निकली और वो वहां खड़ा था वो जिस तरह से मुझे देख रहा था मुझे अच्छा नहीं लगा बस इतनी सी बात है कमी ना कही का है तुम ठीक तो हो ना मैं ठीक हूँ जान क्लास खत्म होनके बाद मेरा वही इंतजार करना मैं तुम्हें लेने आओंगा ठीक है तो चलो चलते मुझे बहुत फूक लग रही है ठीक है कुम शीक है कर दो पहाएति को एक अब बादो कर दहाएत है जल्दी चलो यहां से बना वो मुझे देख रहेंगे लेकिन तुम हो काथ वो छोड़ो चलो यहां से वो मेरा पीछा कर रहे है चलो चलो जल्दी चलो यहां से वो मुझे देख रहे हैं तुम्हें तुम्हें नहीं बिल्कुल भी नहीं थैंक यू सिनान यह जलो बाहर जलते हैं आज लंच साथ में करें हैं अहां ठीक है चलो चलते हैं तुम ठीक हो मैं ठीक नहीं हूँ क्या बात है हम लोग चैन से कब जी पाएंगे सिनान एक तरफ हमारे बच्चे हैं दूसरी तरफ तुमारी एक्स वाइफ है और अब ओक्टी भी लोटा है लाफ इतनी मुश्किल क्यों हो रही है अब उसने क्य क्या कहा कुछ नहीं आया था उसने पेपर में हमारी शादी की न्यूस पड़ी थी और तुम उससे शादी कर रही हो ये सुनकर वो और भी पागल हो गया होगा सही कहा रही है उसने तुम्हें बुरा भला तो नहीं कहा न अरे बिलकुल भी नहीं अब मैं इतनी स्ट्रॉंग हो गई हूं कि मुझे उसकी किसी भी बात का कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे पता था वो मुझे बदाई तो नहीं देने वाला है लेकिन खामगा मुझे तक ठीक है मैं उसके पीछा चुड़ाता हूं और उसके बाद तुम भी उतर जाना ठीक है डिल पक्की कौन थे वो लोग और तुम इस तरह है मेरी कार में क्यों गुसी पुलिस को फोन क्यों नहीं किया तुम इतने बेवखुफ तो नहीं लगते तुम्हें पार्किंग लॉट में कहीं पुलिस दिखी क्या या कॉल करते ही वो आस्पान से चपकने वाले थे ठीक है मैं फिर से पूछ रहा हूं वो लोग कौन थे वो दोनों मेरा पीछा कर रहे हैं बड़े सोच समझ के जवाब दे रही हो अरे वा तुम तो मेरी डायलोग मुझ पर ही मार रहे हो तुम हमारी उनिवर्सिटी में हो तुमने उनिवर्सिटी खरीद ली है नहीं मेरा मतलब क्या तुम भी वहीं पढ़ती हो हाँ ऐसे क्यों देख रहे हो क्या मैं स्टूडेंट नहीं लगती तुम्हें क्या लगता है सोरी मैं भूल गई वहां का स्टूडेंट होने के लिए मेरे पास लग्जरियस कार और नक्चरा एटिटिट्यूड होना चाहिए न मेरे पास स्कॉलर्शिप है समझ गया तुम स्कॉलर हो लगता है वो पीछे रहे गए हाँ वो पीछे हट गए तुम उतर सकती हो थैंक्स मैं यहीं उतर जाओंगी ठीक है मैं गाड़ी रोपता हम थैंक्यू थैंक्यू कि रिता है प्रिए व्हाँ हो थैंक्यो थैंक्राव करते हैं कि दो प्राव है, वैंक्राव करूँ अदोनी वाँ आसले तुम ठीक तो हो ना मैं ठीक हूँ बुराग देखो मुझसे प्रामिस करो और अपना प्रामिस तुम बिल्कुल नहीं तोड़ोगे मैं चाहती हूँ कि तुम उस लड़के से बिल्कुल दूर रहो ओके आसले आज के बाद हम दोनों उस इंसान से दूर रहेंगे जहाँ वो होगा वहाँ हम नहीं जाएंगे और क्लास खतम होते ही कॉलेज से निकल जाएंगे इसका मतलब हम कॉलेज में भी अपनी मर्जी से नहीं रह सकते हैं ऐसा मत सोचो कम से कम हम शांती से तरह पाएंगे बुराग प्लीज मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम अज के बाद से उससे बिल्कुल जखड़ा नहीं करोगे देखो वरना मैं तुमसे बात नहीं करूँगी हाँ मैंने ओके का ना आप्रॉमिस डरो मत दो ठीक है अब मैं चलती हूँ तुम अपना खायल रखना प्लीज ओके उन दोनों को हाई कहाना बी क्याफ़ू हेलो कॉलेज का पेला दिन कैसा रहा अच्छा था था थैंक यू एर्दम अच्छा सुनकर अच्छा लगा असल तुम आ गई यकीन नहीं हो रहा ओके अब मुझे सब बताओ दिन कैसा रहा यहां बैठो और मुझे सब कुछ बताओ फ्लीज आओ बैठो ठीक है कॉलेज कैसा है बुराकर तुमने क्या किया वहां का कैफेटीरिया कैसा है यह इंपोर्टन्ट है और बाकी के स्टुडेंट अच्छा उने गोली मारो मैं भी न अकेले बोली जा रही हूं तुम बताओ मुझे चलो मुझे सब कुछ बताओ हाँ हाँ सब बताती हूं देखो आसल मुझे सब को जाना चोटी से चोटी बाद मुझे बताना समझ गई यार क्लास खातमोंने तक सब कुछ ठीक था मैं और बुराक कॉलेज के बाद मिलने वाले थे लेकिन जानती हो सबसे पहले कौन मिला चारला यकीन नहीं होता यार वो हलो, कैसे हैं आप अब, हलो जविस जी मैं आपके काम सब्सक्ता आए मैं थीक हूं, मैं सुन रहา हूं, आप बोले हूं मैं मेल्स कॉस्मेटिक्स में अपना सारे शेयर्स बेजना चाहता हूँ और आप इसे जल से जल बेजना चाहते हैं, राइट? हाँ, बिल्कुल, तुरंट बेज तो, ओके, आपका काम हो जाएगा वो अपनी शेयर्स बेज रहा है? अफकॉस मुझे चाहिए तुम सीरियस हो? ओके, मैं उसे बात करके तुम्हें बता दियो ओ, हाई भुलकान तुम ठीक तो होना, मेटा? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, मेटा बोलो, क्या बात है? मेरी मॉम के बारे में तुम्हारी मॉम के बारे में हाँ देखो, वुलकान उसके साथ जो कुछ हुआ हो मेरा उससे कोई संबंध नहीं लेकिन एक बात मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि वो ये कभी मानेगी नहीं आप जिनता मत किजी अंकल मैं जानता हूँ कि आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे सुनकर अच्छा लगा लेकिन एक बात ना मुझे खाए जा रही है अब क्या हुआ? उसने एदा से कहा कि वो जेल में थी, इसलिए हमसे मिलनी नहीं पाई और उसने कहा कि ये बात आप भी जानते थे वो जेल में थी? भशाक हाँ अंकल वो हर रोज एक नया जुट बोलती है और वो पागल एदा उसके हर जुट को सच मान लेती है वोलकान मुझे नहीं पता वो इतने साल कहा थी लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो जेल में थी मेरे ख्याल से वो जूट बोल रही है लेकिन मैं सच का पता लगा लूँ ऐसा हुआ तो बहतर होगा और हाँ ये बात प्लीज हमारे बीच में ही रखिये मैंने इचाहता कि शादी से पहले डाड को कोई भी टेंशन हो जरूर बेटा तों चिंता मत करो वो बाइदेवे एडा को उससे दूर रखने के पूरी कोशिश करना ठीक अंकल चलो मिलते हैं मुझे यकीन नहीं होता आस्ल वो गनी हमनी जैसा सोचा था उससे जादा खतरनाक है वो तो कमीना है हाँ गौंचा आस्ल तुम्हें बुराक को बताना चाहिए था पर उसने अगर तुम्हारा पीछा ही नहीं छोड़ा तो उससे बता देदी तो दोनों में जगड़ा हो जाता हम कॉलेज में थे और मैं नहीं चाहती कि बुराक किसी प्रॉब्लम में फच जाए तुम सही कह रही हो पर अब हम क्या करेंगे और कर भी क्या सकते हैं हम उन दोनों से दूर रहने की कोशिश करेंगे पहले तुम्हें चाला मेली अब ये लेकिन तुम टेंशन मतलो उन्हें भूल जाओ और पढ़ाई पर फोकस करो और मैं हूँ ना ये बताओ कॉलेज कैसा है वहाँ पर लड़कियां कैसी है स्टाइलिश होंगी ना हाँ बिगड़ी अमीर जादियां है लेकिन एक लड़की मिली वो थोड़ी सी अजीब सी है लेकिन अच्छी है वो बिल्कुल मेरी तरह है कौन है वो लड़की वो मेरी क्लासमेट है उसका नाम है बानू उसकी ड्रॉइंग बहुत अमेजिंग है तो मैं देखनी चाहिए मुझे बहुत अच्छी लगी अगर मैं अच्छा कैमरा ले पाई तो हम फोटोग्रफी क्लब जॉइन कर पाएंगे पहले दिन ही दोस्ती हो गई तुम्हारी अब तो नई दोस्त मिल गई है तो तुम मुझे पक्का भूल जाओगी है ना असल पागल हो क्या तुम तो मेरी जानो गॉन्जा मैं तुम्हे कैसे बूल सकती हूँ नहीं बूलोगी ना अच्छी खाबर है अब मुझे भी काम पर लोटना चाहिए हेलो येस गॉन्जा पेस्ट्रीज हाँ जरूर मिलेंगे सर एक काम करते हैं आप खुछ शेफ से बात कर लीजे वो आपको खुदी बता देंगी एक सिकिंड मिस आसलर हलो इवनिंग मैं इवेंट प्लानिंग कंपनी से बात कर रही हूं मुझे आपका नंबर मेरी दोस ने दिया मुझे ओर देना था दिखो बजट की चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है तुम प्लीज सारी डीटेल मुझे मेल कर देना ओकी जरूर मैं आज ही मेल करूँगी मुझे आपके कॉन्टाक्ट डीटेल्स मिलेंगे ठीक है थांक यू बेरी मुझे वेरी मुझे वेरी मुझे वेरी मुझे हमें सौ लोगे के लिए शादी का ओर्डर मिला है भाईया पछली बार जब आप मुझे पिक करने आये थे मैं सेवंथ में थी और इसके बाद आप आज आ रहे हो अच्छा इतना वक्त बीट गया हाँ बिलकुल आपने अंकल से बात की क्या हाँ की उन्हें नहीं पता था कि वो जेल में थी मुझे पता था वो जूट बोल रहे हैं एदा, वो हमारे अंकल है, हमसे छूट क्यों बोलेंगे? क्योंकि इतने सालों से उन्होंने हमें कुछ नहीं बताया है और अब वो सिर्फ पता ना होने का नाटक कर रहे हैं भाया बेवकुफ मत बनो एदा, तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि तुम कितनी बड़ी गलती कर रही हो उस औरत में क्या कर दिया तुम पर? वो बस हमें मॉम की तरह प्यार करती है और कोई बात नहीं है अब समझा तुम इतनी अंधी कैसे हो गई हो वो तुम्हें कंट्रोल करना जानती है ठीक है एदा उसके साथ कुछ और वक्त बिता हो आ रहे है उसे समझने की कोशिश करो फिर तुम्हें पता चल जाएगा लेकिन मैं वही तो कर रही हूँ भाया मैं मॉम को समझने की कोशिश कर रही हूँ काश आप भी उन्हें समझने की कोशिश करते ठीक है अगर वो वागई जेल में थी तो मैं कोशिश करूँगा क्या सच में हाँ लेकिन मैं चाहता हूँ तुम मुझसे एक प्रामिस करो अगर पता चला कि वो जूट बोल रही है तो फिर तुम उसौरत से कभी नहीं मिलोगे ठीक है मुझे मन्जूर है देखो ये नया ट्रेंड शुरू हुआ है गॉंचा हम एक बड़ा केक बनाएंगे और बाकी गेस्ट के लिए कपकेक्स भी बनाएंगे ओ आसले ये तो बहुत खूब सूरत है मेरा मतब आईडिया तो अच्छा है मुझे भी यही लगता है हाँ प्रेजेंटेशन तो बढ़िया है और हमें केक कटिंग की ज़रूरत नहीं मेरे ख्याल से यही तिम पेच करते हैं मैं बिल्कुल सहमत हूं आसले ओ एक बात कहूँ हमें हमारे लिए भी कैसा केक बनाना चाहिए हमें ट्राइ करना चाहिए हमारी शादे के लिए हलो हलो यह लिजे आरे आपके लिए यह क्या है यह हमारे नए डान स्कूल का ब्रोशेर है तांक्यू बेरी मॉच वाव आसले यह डान स्कूल तो कमाल लग रहा है हाँ सही कहा यार और यह देखो यहां सब सिखाते हैं वाल्स, टैंगो और सब तरह के लैटन डानसेज भी हैं यह देखो ना चाचा, सामबा, रूमबा सब सिखाते हैं और यहां बैली डानसिंग भी है अगर कुछ नहीं कर पाई यह तो कर ही लेंगे क्यों क्या कहती हो तु हम तो यह कर सकते हैं आसले हम एडमिशन ले लें क्या मेरी कोई सोशल लाइफ नहीं है कम से कम तुम स्कूल तो जाती हो मेरे पस तो वो भी नहीं है मैं काम पर जाती हूँ फिर घर लोट जाती हूँ ठीक है हम जाएंगे लेकिन फीज जादा नहीं होगी न मुझे नहीं पता मिस देफने हमारी बाते सुनने से अच्छा होगा कि आप काम पर ध्यान दे दे नहीं मैं कहने वाली थी कि वो बिल्डिंग भी हमारी है तो स्कूल भी हमारा टैनेंट है तुम चाहो तो मैं डिस्काउंट दिलवा सकती हूँ यकीन नहीं होता है यार पर पूरा इलाका इसके बाप का ही है वैसे कोई जरूरत नहीं है लेकिन अगर तुम इतना इंसिस्ट कर रही हो तो बात कर सकती हो ठीक है तो फिर डान समझो मैं काम की बात उनसे कर लूँगी आसलम मैं जल्से जल्स शुरू करना चाहती हूँ क्या बात है गॉंजा क्या शुरू करने जा रही हूँ डांसिंग अच्छी बात है गुंजा अगर मैंने सही सोना तो तुमने डांस कहा ना तुम अब डांसिं शुरू करने वाला यह मतलब असली वाला डांस इसमें पूरी बॉडी यूज करते हैं वाह क्या बात है तो फिर चलो ना, इसे रखने में मेरी मदद करो, फिर हम डांसिंग के बारे में साथ में बैट के बात करेंगे. आइदम, तुम खुच जा कर रख दो ना, और तुम इस डांस कोर्स के बारे में क्या बात करना चाहते हो मुझसे? गोंजा, प्लीज तुम मेरे साथ चलो ना, ओफ, ओके, आती हूँ, आती हूँ, देखो, मैं तुम्हें सब समझाती हूँ, जरा ये देखो, तुम जानते हो साल्जा क्या होता है? हाँ, बताए मुझे, हाँ, हेलो, तुम आ गए बुराग? क्या हुआ? इतनी खुश क्यों लग रही है? मैं बहुत खुश हूँ, क्योंकि हमें शादी के लिए बड़ा ओर्डर मिला है ये तो गुद न्यूज है, कॉंग्राचिलेशन ओ नौ क्या हुआ बुराग? शादी से याद आ है असले इस हफ़ते मेरे अंकल की शादी है मुझे वहाँ जाना होगा लेकिन वहाँ उस वक्त चाला भी मौझूद होगी और मैं नहीं गया तो बुरा लगेगा हाँ, बहुत बुरा लगेगा और इतनी खुशी के मौके पर तुम्हें वोलकान और एडा को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए अगर हम मोम डाड को बता देते हैं तो तुम भी साथ चल सकती थी मैं फिर भी नहीं आती बुराग मुझे देखती ही चारला पागल हो जाती और मुझे भी घुस्ता आ जाता खामाखार टेंशन लेनी की कोई जरुवत नहीं हम दोनों एक दूसरे से दूर रहेंगे तो बहतर होगा क्या मैंने तुम्हें बताए कि दुम बहुत ब्योड़फुल हो नहीं तो तो फिर अब बताता हूं आसले मैं तुमसे प्यार करता हूं मैं भी तुमसे प्यार करती हूं तुम रेडी हो ना निकलते हैं ठीक है मैं घर चल कर काम ख़तम कर लूगी रुखो जब लूग गौन्जा में जा रही हूं ओके बाई च्वाला क्या मैं तुमारी कोई मदद करूँ नई मौम रहने दीजे बस ख़तम ही होने वाला है ग्रेट बेटा हम सिनान के घर शिफ्ट हो रहे हैं इस बात से तुम अनकमफिटेबल तो नहीं हो ना बिलकुल नहीं आम इक्साइटेट आम शॉर बहुत मज़ाने वाला है रियली यह सुनकर मेरा बोज हलका हो गया चाला मेरी ख्याल से एदा और मेरी खूब बनने वाली है उमीद तो यह है या शायद वो अपनी मा के पास चली जाएगी क्योंकि वो हमसे नफरत करती है बिलकुल नहीं सिनान उसे कभी भी नहीं चाने दिगा फिर भी कुछ कह तो नहीं सकते है मैं तो डैट का रियाक्शन देखना चाहती हूँ वेल मैं इतना कह सकती हूँ कि वो बिलकुल भी खुश नहीं है अब डैट से मिली थी? वो आज मेरे आफिस आया था वो यहाँ है और उन्होंने अभी तक मुझे एक फोन तक नहीं किया वो बहुत अपसेट था और बहुत घुसे में भी था जबसे उसे शादी के बार में पता चलाया वो मुसे बहुत नाराज है ऐसा होगा हमें पहले से पता था जानती हूँ मॉम लेकिन उनकी बातों का आप बिल्कुल भी बुरा मत मानना ठीक है ना चार ला इस शादी को लेकर तुम मुसे नाराज नहीं हूँ न क्योंकि तुम्हें नाराज करके मैं ये शादी बिल्कुल भी नहीं कर पाऊंगी नहीं, बिलकुल नहीं, मॉम और आप डाड का टेंशन मत लेना मैं उनसे बात कर लूँगी तो मैं अपना सामान पहकर लीती है तुम कल सुबा भेज रही हो ना वो सब मैंने जो चेंजेस कहते हैं, वो सारे कर दिये तुमने ओके, थैंक यू वेरी मज़, हैव गुड दे, बाई, सी यू सेल्डा, ओ हनी, वेलकुम थैंक यू हनी, थैंक यू मैं अपनी डिजाइनर से बात कर रही थी मैंने उसे कहा था कि मेरे कपड़े टाइम पे दे देना देखो न अब शादी को देने के इतने रह गए हैं ये शादी हम सब करी खुश ख़बरी होगी, देखो मैं उनके लिए क्या तोफ़ा लाया हूँ ओ वाउ, देखो जरा ओ निहाद, ये तो बहुत खुशूरत है तुम तो बिल्कुल मेरी पसंद का तोफ़ा लेकर आये हो लेकिन ये एलचिन को मिलेगा शादी की तयारी में मैं उसके साथ ही रहने वाली हूँ तब मैं उसे ये दे दूँगी हो सकता है, शादी की दिन वो यही पहनने वाली हो, अच्छा लगेगा अच्छा आइडिया है, ठीक है तुम ही दे देना ओके लव, मैं इसे सेफ में रख देती हूँ पता है, ये शादी हमारे लिए डबल खुशखबरी हो सकती थी बुराक और चारला की शादी अनाउंस कर सकते थे हम, लेकिन पता नहीं हो क्या गया, सब कुछ गड़बढ हो गया शेल्डा तुम अब भी उसी बात पर अटकी हुई हूँ तो मैं क्या करूँ निहार, कैसे भूल जाओं, मैं उन दोनों का अलग नहीं देख सकते निहार, जरूर किसी की नजर लगी है मुझे लगता है शायद ये शादी उन दोनों का फिर से करीब ले आए, बोलो तुम्हें क्या लगता है, हो सकता है ना वो बस जगडा ना करे और शादी में कोई तमाशा ना करे, उतना ही मेरे ले काफी है, बस और कुछ नहीं ओहो निहार, बस भी करो अब तुम कभी तो अच्छा सोचा करो निहार, मुझे बहुत बुरा लगता है, तुम बहुत नेगेटिव बोलते हो आजकल तुम्हारा मतलब मैं रियलिस्टिक सोचता हूँ है ना हाँ, तुम जीते हैं हेई, क्या कर रही हो? वेडिंग केक ड्रॉ कर रही हूँ मैंने कहा था ना, एक बड़ा सा ओर्डर मिला है तो लेट तक काम है, हाँ हाँ, करना पड़ेगा, मुझे ये ड्राफ आज रात तक खतम करना होगा सुबा मेल करना है ओके लाफ, मैं बाहर जाने की सोच रहा था ओ नो, आज नहीं मैं तुम्हें किस से मिलने नहीं दूंगे, असला गॉंजा है माम गॉंजा, मैं फोन रखती हूँ, बाद में बात करेंगे, ओके? अब इसना मुझे गॉंजा बना दिया असलो, तुम मुझे से कुछ छुपातों नहीं रही हूँ, ना? देखो, मैं तुम्हारी माँ हूँ, तुम मुझे सब कुछ बता सकती हूँ नहीं मॉम, ऐसा क्यों पूछ रही हैं आप फिर बताओ, तुम फोन पर किस से बात कर रही थी? गॉंजा से मॉम तुम आज पूरा दिन उसके साथ थी, ना? हाँ, मॉम, थी, तो वो मुझे मूवी देखने के लिए बुला रही थी तो मैंने कहा दिया, देर हो रही है, बाहर जाने की परमिशन नहीं मिलेगी ठीक है, आसलो, मुझे तुम पर यकिन है क्या होमवर्क कर रही हो? मुझे तुम पर पूरा यकिन है, आसलो, तुम एक साथ पढ़ाई और काम दोनों कर रही हो मुझे तुम पर नाज है, बेटा क्या हुआ, बेटा? मिस्टर सिनान, मिस्चाला का रूम तयार है, और आप का रूम वैसे तयार है, जैसे आपने कहा था और कुछ करना है क्या? मिस्स एलचिन का सामान कल आ जाएगा, वो भी कल कमरे में रख देना, ठीक है न? हो जाएगा, सर डाड, वो कल शिफ्ट हो रहे हैं हाँ, फिर हम सब एक साथ यहां रहेंगे चलो, यह तो अच्छा है काश मैं भी तुम्हारे जितना खुश हो बाता लेकिन एज़ा जब तक नाराज है, यह मुम्किन नहीं काश वो खुद को मेरी जगार रख कर सोचती और मुझे समझने की कोशिश कर दी तो सब कितना आसान होता ठीक है डाड मैं आपकी बात मानूंगी मैं सारी पुरानी बाते भूल कर आपका साथ देने की कोशिश करूंगी यह सुनकर कितना खुश हुए तुम सोच नहीं सकती मैं नहीं चाहती, मेरे डाड मेरी वज़ा से दुखी हूँ मैं भी नहीं कर्णा नहीं आज की क्लास यही खत्म होती है अगली बार जब आओगे तब अपनी ड्रॉइंग्स कम्प्लीट करके ले आना तुम्हारे ड्रॉइंग पुरी हो गई? हाँ तुम भी तो अच्छा कर रही हो तुम्हारे लाइन बिल्कुल परफेक्ट है तुम्हारे परिवार में कोई आर्टिस्ट है मेरे पापा मोजैक मास्टर थे सौरी मुझे पता नहीं था तैंक यू तुम्हारे पैरेंस जिन्दा है? हाँ लेकिन मुझे कहीं जाना है क्या हुआ? मैं फीज भूलाई हूँ क्या हुआ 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 है क्या हुआ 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 है कर दो कर दो अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें गिटार सिखा सकता हूँ बुराक चलो ना जल्दी यहां से चलते हैं आज मुझे शॉप में वहाद काम है असले मुझे मेरा वादा आज भी याद है हाँ ठीक है मुझे सच में देर हो रही है चलो ना ओके आसले आराम से तुम गिर जाओगी अरे जब तक पॉसिबल है साथ एंजॉय करो लवट्स अरे वो कहां गया उसके तो कार भी यहां नहीं है एए एए सुनो तुमारी कीज रह गए है एए पतो हुआ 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 अरे तुम हो मुझे लगा कोई और है अजीब लड़की है दिमाग खराब हो गया है क्या तुम्हारा और यह क्या तुम्हारे हाथ में कॉलेज में चाकू लेकर आती हो यह चाकू नहीं है नेल फाइल है हाँ जो भी हो कोई जुरत नहीं है यह लो कले तुम भूल गई थी तुम्हारी कार में था मैं डून रही थी थांकियो सो मच शु तुम्हारा भी कूई नाम होगा न हमारी ठीक से पैचान नहीं हूई इसलिए पोछ रही हूँ वोलकान मिलकर अच्छा लगा मुझे भी हमी जूट नहीं बोलना चाहिए मेरा मतलब जब दोस पूछते है तुम कैसे हो कहते है ठीक हूँ आदत हो जाती है न या हम किसी से मिलते है भले कोई पसंद ना हो फिर भी कहते हैं मिलकर अच्छा लगा ताकि उसे बुरा ना लगे लिकिन सच में कहती हूँ तुम से मिलकर खुशी हुई एनिवेस कीज के लिए थैंक्स फाइनली अब मैं दर्वाजा खोल कर घर में जाऊंगी रात को तीन फ्लोर क्लाइम करकी जाना आसान नहीं है और लवबर्ट स्वागत है हलो ब्रो मुझे क्लाइन को जल्दी से डिजाइन से इमेल करना है अरे हाँ आसले तुम जल्दी काम खत्म करो ताकि हमारा पहला क्लास मिसना हो कौन सी क्लास इमेल करने के बाद मैं तुम्हें सब बताऊंगी बुराग ब्रो मुझे कुछ बात करनी है मैं बताता हूँ कौन से क्लास की बात हो रही है आओ मेरे साथ बुराक अरे बुराक ब्रो क्या बता हूँ इन दोनों ने डांस क्लास जोइन कर लिए तो ये अची बात है न वो हमारे लिए डांस करती तो ठीक था ना लेकिन जानते हो यह दोनों सेक्सी सेक्सी कपड़े पहन करके डांस करेंगी, यह लोग वहाँ कमर मटकाएंगी और हम यहाँ बेकरी समालेंगे, और फिर यह भी नहीं पता कि वहाँ पे इन लोगों को डांस कौन सिखाएगा, उसकी मेंटेलिटी कैसी होगी, कम ओन ब्रो, ज तो महलें होगी, तुम्हारा मतलब गुंजा ने तुम्हारी पर्मिशन ली थी, और नहीं तो क्या ब मैंने तो अरि आशलो 17 रहे वहे ह है, वो सब चोड़ आगे क्या करना ए, अब ना कहेंगे तो दोनों मानेंगी तो नहीं, अरे अब ना नहीं कहें सकते ना भाई, अब मेरे भाइ खंबे की तरह हूँ मुझे वो पोल बना देंगे पोल मैं भी कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ चैनलो ठीक है फिर हम लोग जोइन करते हैं है यार हम लोग का डांस देखकर कि फिर यह जाया रहा है एक्साटली तो फिर यह तय रहा अब हम जा सकते हैं हम भी साथ आ रहे हैं तु महरत आन्सली कमाया हुए प्राइश छोइन करेंगे तुम दोनों हश की रही हो बिल्कुल हशने की क्या बात है हम या सवाम नहीं कर सकते क्या सचका हो तो मुझे नहीं लगता उमभी नाज सकते है ना बुराख वे वह डांसु आता है। तुम जानतेओ ये बुराख क्या घजब का डांस्र है भ्रू थोड़ा ज्यादा हो गया देखते हैं, तुम लोग क्या डियाओ गशला डेफ ने प्लीज थोड़ी देर के लिए शॉप का ध्यान रखना, तुम चलो, डेफ ने प्लीज शॉप का खयाल रखना, हाँ तुम चिंता मत करो, शुक्रान, असलम उसे सरूर कुछ चुपा रही है, कहीं वो किसी से प्यार तो नहीं करती और मुझे नहीं बता रही है, मैंने उससे पुछा तो उसने कोई जवावी नहीं दिया, एक्तम से सक पका गई, पता नहीं मुझसे क्या चुपा रही है, वही तो, वो तुमसे क्यों बोलेगी, वो कभी तुमसे कुछ नहीं चुपा दे, हाँ, लेकिन अगर वो पताना नहीं चाहती है तू, तो तुम ये क्या क्या रही है, मेरा मतलब है, अगर वो लड़का कोई आवारा और गुंड़ा हो तू, और अगर वो फस गई है तू, बाहर नहीं निकल पा और मैं गुसा करूंगे, इस डर से मुझसे ये बाते चुपा रही है, या अल्ला मेरे असल की रक्षा करना, खुद, खुद ही सोच रही हो और उसे सच मान रही हो, एमेल प्लीज, शान्त हो जाओ, असल एक बहुत समझदार लड़की है, सही कहा तुमने, असल समझदार है लेकिन शुकरान, प्यार में अकल खास चरने जाती है न, सचका, जानती हूँ लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ है, लेकिन तुम चाहो तो असल से बात कर सकती हो, प्लीज, तुम ही उससे बात करूना शुकरान, असल तुम्हें माँ और सहली दोनों मानती है, शायद तो मुझे नहीं बता सकते, तुम्हें बता दे, ठीक है, यह सब तो मुझे पर छोड़ दो, अगर ऐसा कुछ चल रहा है तो मुझे बता चल जाएगा, चिंता मत करो, चलो, अच्छा हुआ, वैसे, इसमें मेरी भी गलती है, उसे पैस्टी शॉप में नौकरी पकरी, लेकि थांक यू हलील, क्या बात है, सर कहीं जा रहे हैं क्या, मिस सिलडाज ने कुछ चीज़े मंगवाई थी, वहीं लेकर आया हूँ, मतलब तुम वापस जाने वाले हो, नहीं मैं बिजी नहीं हो, क्यों कोई काम था क्या, एमेल, असल की पेस्टी शॉप को सप्राइस सच में, तो ठीक है, चलो चलते हैं, मैं उसे लेकर जाओंगा, एमेल, बताएए, कब जाना है, आपको तकलीफ लेने के जरूरत नहीं, मिस्टर हलेल, ने, ने, तकलीफ ही कैसी बात है, मैं तो उसी तरह जा रहा था, मैं कार निकालता हूँ, आप काम ख़त्प करके आईए शुक्रिया, तुमने मुझे फसा दिया, शुक्रान, मैंने तुम्हारी मदद की है, तुम असलो को मिलने जाना चाहती थी न, मैंने ही चाहती कि तुम बस में डखके खा कर जाओ, शुक्रान, मैं जानती हूँ, तुम्हारा इरादा गलत नहीं है, लेकिन कभी-कभी तुम भीना शुक्रियों पूराग देख रहे हो ना कैसे नाचने चिबक चिबक के देखो देखो कोई आसले को ऐसे चूँ नहीं सकता थो बड़ा तोड़ दूगा मैं उसका हां मैं भी तुम दुनों क्या खुसर खुसर कर रहे हो हां अच्छा इबाल बताओ गोंजा क्या तुम भी ऐसी रांस करो कि ऐसी तुम भी नाचना चाहती हो चिबक चिबक के बताओ पार्टनर अच चलो हमें नाचना ही नहीं है क्या हुआ तुमें मैं तुम्हें किसी और के साथ नहीं देख सकता समझी तुम पुराग भी यही चाहता है तुम दोनों को डांस के बारे में क्या पता है हां तुम्हारी सोच ही खराब है समझ नहीं आ रहा है तुम्हारे दिमाग में चल के आ हेलो, वेल्कम, क्या आप क्लास जॉइन करने आए हैं? हाँ, ये मेरी गर्ल्फरेंड है और ये मेरी गर्ल्फरेंड है, हम दोनों साथ में डांस करने वाले हैं ओके, मैं आपको अटेंड करने के लिए इंस्ट्रक्टर भीज़ता हूँ ये क्या था पुराक? हाँ, तुम क्या कर रहे हो? सची तो बोला, और क्या? हाँ, मैंने भी सची कहा अरे, लेकिन उसे बताने के क्या ज़रूरत है? तुम दुनों को लाना ही नहीं चाहिए था हम इसी तरह नाचेंगे, मन्जूर नहीं है तो चलो यहां से हलो, मेरा नाम गिज़िम है और मैं तुम्हारी डांस इंस्ट्रक्टर हूँ सुंदर मिलकर खुशी हुई मुझे भी खुशी हुई मैं अर्थिम मिलकर खुशी हुई और मैं बुराक मिलकर खुशी हुई आप से मिलकर भी अच्छा लेगा ओके, तो चलो वाम अप करते हैं यह क्या था, हम जा रहे हैं हाँ, हम जा रहे हैं, चलो यहां से बलकुल नहीं, मुझे तो डांस करना है कोई प्रब्लम नहीं, हम दोनों यहीं रुखना चाहते हैं लेकिन हमने ही रुखना चाहते हैं न, आसले चल सुने की हद होती है तुम दोनों तो हमसे भी बत्तर हो मुझे कुछ ने सुनना, चलो यहां से बस हालिल जी, आसले ने कहा था उसकी शॉप यही कही है न शायद रास्तिक उस तरफ होगी यह तो किराने की दुकान है गॉंजा माम आरे छुप जाओ तुम्हारी माम देखो देखो, मिस्टा पुराग थे न नहीं, मैंने तो नहीं देखा अभी अभी हमारे पास से ही गुज़रे मैं दुकान का बोर्ट देख रहा था इसलिए मैं शायद नहीं देख पाया लीजे, हम लोग पहुँचके गुद्दे बेटा वेलकम मैडम आँ, गॉंजा और आस्ला नहीं हाई? वो दोनू जल्दी लॉट आएंगी मॉम, हालील भाई हाई, एसलि कैसे है मॉम, आप कैसे हैं? हाँ, मैं बहुत अच्छा हूँ मैं कब से तुम्हारी शॉप देखना चाहती थी, बेटा तुम कहा थी इतने देर तक, और हाफ क्यो रही हो? बगल में नई दान्स क्लास खुली है हम बही गए थे आएंटी, आप खड़ी क्यों है, बैठिए न, प्लीज आप रुकिये, मैं आपकी बेटी के हाथ का बढ़िया सा केक लेकर आती हूँ मुझे पूरा यकीन है, आपको बहुत पसंद आएगा तुम कैसी हो, असलि? मैं ठीक हूँ, हलील तुम कॉलेज के बाद सीधे यहीं आती हो न, असल? हाँ, दिन भर मैं यहीं रहती हूँ शाबाश असला, यह शॉप तो बहुत अच्छी है उमीद है तुम्हें ऐसे ही तरक्की करती रहूँ थैंक्यू बेरी मच, मॉम आ रही हूँ, आ रही हूँ बेटा, तुम आओ अंदर आओ हलो तुम बैठो में आती हूँ हाँ, ठीक है मॉम तुम्हारा दिन कैसा था? अच्छा था बताओ, आप कैसी हो? मैं हमेशा आपके बारे में सोचती हूँ मैं आज रात आपके साथ ही रहना चाहती हूँ मैं ठीक हूँ, स्वीटी तुम खुद देख लो, मैं ठीक हूँ सच में क्या आप मेरे लिए जूट बोल रही हूँ, मॉम या आप नहीं चाहती कि मैं यहाँ के साथ रहू एदा बेटा, तुम ऐसा क्यों कह रही हो? मैं भला ऐसा क्यों चाहूँगी बताओ बेटा, मैं चाहती हूँ, तुम हमेशा खुश रहो आइनो, तुमारे डैड और भाई अपसेट होते हैं तो तुम्हें कितनी तकलीफ होती है तुम्हें भूक लगी है? मैं कुछ खाने के लिए लाओ नहीं, मुझे भूक नहीं है भाईया ने अंकल से बात की, उन्होंने कहां वो नहीं जानते थे कि आप जेल में थी मुझे लगा वो जानते थे, आप जूट बोल रही है मॉम बेटा, ये जूट नहीं है, मुझे पता था वो कभी कुबूल नहीं करेंगे इतने साल ये बात उसने तुमसे क्यों चुपाई, इसका क्या जवाब देता वो इसलिए जूट बोला उसने भाईया को अंकल पर यकीन है उन्होंने कहां वो सेट जरूर ढूंडेंगे आई होप आप सच बोल रही हो, क्योंकि अगर ये बात जूट निकली तो भाईया कभी मुझे से बात नहीं करेंगे एदा बेटा, मैंने कोई जूट नहीं बोला है तुम मेरा यकीन करो एदा अच्छा, तुम अपने डैड से ठीक से बात तो कर रही हो ना बेटा हाँ, ओके, और उसके शादी में जाओगी मुझे नहीं जाना है एदा, बात सुनो, अगर तुम नहीं गई तो डैड को बुरा लगेगा तुम्हें शादी अटेंट करने ही होगी, समझ रही हो ना मेरी बात को हाँ माम ये हुई ना बात, गुड गर्ल प्यारी बच्ची असल, ये केक तुमने बनाए हैं? हाँ मैंने बनाए हैं बहुत स्वादिश्ट हैं, बहुत ही ज्यादा तांक यू असल, मिस्टर बुराग को शॉप पता है? को असल, मिस्टर बुराग मजर अलू असल, मिस्टर बुराग पूज बूजए बूजए एलू ऑर शर, बूरूए बुराग असल, मिस्टर बूए धर रात, बुरे एल हुए झाल झाल झाल